यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है बीस्वां दिन जीवन का मार्ग दर्शन कैसे करें? हमारी कार के दोनों और बहुत खरोचे थी उनमें से बहुतों के लिए मैं स्वयम जिम्यदार हूँ हलांकि मेरी याद इस विशे में सरलता से अस्थाई है हमारी कलीसिया के मैदान के एक और सक्रे प्रवेश दुआर में स्टेरिंग चलाने में बहुत कठिनाई हो रही थी यह उसी का परिणाम था प्रवेश दुआर के एक और इंट की दिवार थी इसका प्रमान यह है कि बहुत सी कारों पर खरोंचे लगी हुई है जो सक्रे मार्ग में कांचों से बिना टकराए चलाए जाने में असफल हो रही है ज्यान को परिचालन की कला से परिभाशित किया गया है जब आप जीवन से गुजरते हैं तो आपको कठिन परिस्थितियों में से जाने के लिए दिशा निर्देश की जरूरत पड़ती है जिसके लिए बुद्धी की अवशकता है ताकि आप खुद को और दूसरों को नुकसान पहुचाने से रोक सकें नीतिवचन 2.12-22 तक गलत मोड से बचें अविश्वस नीता गलत मोड का उदाहरन है बुद्धी आपको गलत मोड लेने से या गलत दिशा में जाने से रोकेगी इसमें कोई संदेह नहीं कि बुद्धी आपको बुरे परिचालन से रोकेगी यहाँ आपको उस मार्ग पर जाने से रूखेगी जो कहीं नहीं जाता बलकि अस्थिर भूल भुलेया के चक्कर लगाता है और जिसका अंत बुरा होता है बुराई बहुत जल्दी आकरशित करती है लेकिन वो बहुत ही हठीली होती है और अंधकार की और अगवाई करती है विवाह परमेश्वर के सनमुख की गई वाचा है वाचा बहुत ही महतुपूर्ण शब्द है जो इसरायल के परमेशुर के साथ संबंद को दर्शाता है पुरानी वाचा और नई वाचा में हमारे संबंद उनके साथ है वाचा एक लिखित शपत है जिसे तोड़ा नहीं जाना चाहिए व्यविचार जैसे संबंद में संमिलित होना दोनों ही और के लोगों के लिए गलत होता है इस विशे में स्त्री ने जिसने अपनी जवाणी के साथ ही को छोड़ दिया और उसके कारण वह उस वाचा को भूल जाती है जिसे उसने परमेशुर के सनमुक बांदी थी वह व्यक्ति जिसने उसके साथ विविचार किया है वह बहकावे के प्रलोभन में आकर सही मार्ग से भटक जाता है और अंत में वह मार्ग उसे मृत्यू की और ले जाता है बुद्धी आपको सही मार्ग में संचालित करेगी वह आपके पैरों को विश्वस्निय और सच्चे मार्ग पर रखेगी वह आपको उन लोगों के साथ खराई से चलाएगी जो सीधे मार्ग पर चलते हैं प्रभु मुझे बुद्धी दीजिए और मेरी सहायता कीजिए कि मैं अपने जीवन को सीधे मार्ग पर ले जा सकूँ जो जीवन की और जाता है नयानियम सही मार्ग को चुनना मत्ती 14 का 1 से 21 तक आपके जीवन का कठिन समय आपको गलत दिशा की और ले जा सकता है नीती वचन की पुस्तक हमारे सनमुख बुद्धी के मार्ग और दुष्टता के मार्ग के बीच चुनाव करने को कहती है यहां हम पढ़ते हैं कि दोनों मार्गों को व्यवहार में लाने से उसी तरह नजर आते हैं जैसे ईशु और हेरोदेश के जीवन में नमबर एक दुष्टता का मार्ग शासक हेरोदेश एक प्राधान्य के विरुद्ध था यह वह व्यक्ति था जिसने ईशु को उनकी मृत्यू के कुछ समय पहले अस्विकार किया था जब पिलातु उसने ईशु को हेरोदेश के पास भेजा हेरोदेश ने वही काम किया जिसके विरुद नीतिवचन के लेखक ने चैतावनी दी थी उसने अपने भाई की पत्नी हेरोदिया के साथ विविचार किया था अपने दोशी विवेक के कारण जब युहना बप्तिस्मा देने वाले ने हेरोदेश का विरोद किया तो उसने उसे बंदी बनाकर कैद खाने में डाल दिया हेरोदेश का जीवन उसकी संतुष्टी के चारों और घूंगता हुआ प्रतीत हो रहा था उसने अपनी एक पतनी को निकाल कर दूसरी को रख लिया था उसका पूरा ध्यान केवल खुद की व्यक्तिगत प्रसनता को पूरा करने में लगा था इसी कारण वह अन्य लोगों के दुख का कारण बना जैसे की उसके भाई फिलिपी के लिए जब आपकी व्यक्तिगत प्रसनता अन्य लोगों की जरूरतों से बढ़ जाए तब सावधान रहें अस्विकार किये जाने का भाई हमें समस्याओं की और ले जा सकता है हेरोदेश युहना को मार डालना चाहता था लेकिन वह उन लोगों से डरता था फिर भी हेरोदेश को डर था कि उसके रातरी भोज सम्मेलन में आई हुए अति थी उसका इनकार न कर दें और इसलिए हेरोदिया की बेटी की विनती के अनुसार युहना बप्तिस्मा वाले का सिर कटवा कर उसे दे दिया यह निश्चय कर लें कि क्या सही है इससे बढ़कर लोग आपके विशय में क्या सोचते हैं इसकी अनुमती ना दें युहना बप्तिस्मा देने वाले ने साहस पूर्वक कहा था इसलिए हेरोदेश उसे मार डालना चाहता था परिवार में बुराई चल रही थी क्योंकि उसकी भतीजी हेरोदिया की बेटी ने अपनी मा के साथ मिलकर शाडियंत्र रचा था कि युहना का सिर अलग किया जाए वे दुष्टता से इतने कठोर बन गए थे कि तंग आकर उन्होंने युहना बप्तिस्मा देने वाले का सर थाल में मंगवा लिया युहना के चेलों ने इशु को इस भयानक घटना का समाचार दिया अपने चचेरे भाई की मृत्यू के बारे में सुनकर इशु को गहरा धका लगा बुरे समाचार के प्रती उनकी प्रतिक्रिया यह थी कि वे व्यक्तिगत रूप से एकांत स्थान में चले गए उन्हें अकेले में परमेश्वर के साथ रहने की जरूरत थी फिर भी अपनी योजना में बाधा आने के बावजूद इशु क्रोधित नहीं हुए जैसा कि मैं अक्सर हो जाता हूँ योजना बनाना अच्छा है लेकिन परमेश्वर को अपनी योजना में हस्तक शेप करने की अनुमती अवश्य दें क्योंकि उनकी दया के कारण इशु के पास बुद्धी ना केवल बहाव के साथ जाने के लिए थी बल्कि सक्रियता से उत्तर देने के लिए भी थी उसने उनकी बिमारियों को चंगा किया यहां तक कि इन सब के बाद उन्होंने भीड से दूर जाने का अवसर नहीं लिया बल्कि उन सभी को भोजन कराया और इशु ने अपनी चेलों को चमतकारी धंग से भोजन कराना सिखाया हम इशु की असाधरन बुद्धी को देखते हैं कि जब उन्होंने उस दिन का मार्ग दर्शन किया तो उस दिन का आरंब दुखद हुआ था फिर भी इशु सफल रहे उन्होंने बिमारों को चंगा किया था और चमतकारी धंग से उन्होंने स्तिरियों और बच्चों के अल से भटकने ना दे बलकि मुझे दया और बुद्धी की और जरूर ले जाएं। अद्भुत सफलता, अद्भुत परिक्षा से ही मिलती है। इसे हम यूसुफ के जीवन में उधारन के रूप में देख सकते हैं। उसके साथ अन्याय किया गया और उसे जेल में डाला गया था। इतने पर भी उसकी पीडा का अंत नहीं हुआ। परमेश्वर ने यूसुफ को अपने साथी कैदी पिलाने हारे और पकने हारे के स्वपनों का अर्थ बताने की समझ दी। वह उन्हें साफ और सही अर्थ बताने लगा। पकाने हारे को फासी दी गई लेकिन पिलाने हारे को छोड़ दिया गया और उसे उसका पद फिर से दिया गया। यूसुफ ने जो कुछ उससे कहा था, वह उससे छुडवाए जाने के लिए काफी था, ताकि उससे याद रहे कि उससे यूसुफ का वर्नन फिरों से करना है, ताकि वह जेल से बाहर निकला जाए. फिर भी प्रधान पिलाने हारा यूसुफ के बारे में सब कुछ भूल गया, यह उसके लिए काफी मुश्किल और निराशा से भरा हुआ समय रहा होगा, जब आपके दोस्त आपको लज्जित करें, तो यह कभी भी आसान नहीं होता, यूसुफ के मामले में कैद खाने में उस उसके जीवन में मुख्य समय था, वह यह नहीं जानता था कि वह यहां से छूटेगा भी या नहीं, मैं धीरजवन्त व्यक्ति नहीं हूँ, मैं सोचता हूँ कि यदि मैं वहां होता, तो निराशा से पागल हो जाता, फिर भी परमेश्वर यूसुफ को अद्भुद बातो के लिए तयार कर रहे थे, संभाव तह उस समय ऐसा प्रतीत नहीं हुआ होगा, अपने साथी क्यादियों को खाना खिलाने के द्वारा, परमेश्वर ने उस स्थान से यूसुफ को पूरे देश को खाना खिलाने के लिए तयार किया, अंत में जब फिरोन ने स्वपन देख यूसुफ ने कहा, मैं तो कुछ नहीं जानता, परमेश्वर ही फिरोन के लिए शुब वचन देगा, हम देखते हैं कि यूसुफ किस प्रकार बुद्धी में बढ़ गया था, उसका आत्म विश्वास और अकड परमेश्वर पर निर्भर रहने के बाद बदल गई थी, वह यहाँ पर नमरता और विश्वास के असाधरन मिश्रण, दो गुण जो अकसर एक साथ नहीं होते, के साथ व्यवहार करता है, हमें ऐसी नमरता और विश्वास की अवशकता है, जब हम जीवन की चुनोतियों का सामना करते हैं, मैं नहीं कर सकता, लेकिन परमेश्वर कर सकत और वह अवश्य करेंगे। फिरोन उसे संपूर्ण देश का अधिकारी बनाता है। आपके सारे संकट, परिक्षा और क्लेश में परमेश्वर आपको तयार कर रहे हैं। यूसुफ का बुद्धी में विकास हुआ। परिणाम स्वरूप उसने एक योजना बनाई जिसके द्वारा लोग आर्थिक मंदी और गड़ड़ी में मार्गदर्शन पा सकें। हम में से बहुत से लोग इस समय सभी प्रकार की आर्थिक समस्याओं का सामना कर रहे हैं। परमेश्वर की सहायता और बुद्धी हर समय हमारी परिस्तितियों को नहीं बदलती लेकिन आपके संघर्ष में ये आपका मार्गदर्शन करेंगे। प्रभू मैं आपका धनिवाद करता हूँ कि आप मेरे जीवन के कठिन समय का उप्योग करते हैं। मेरी सहायता कीजिए कि मैं बुद्धी में बढ़ू, आप में निडर रहूं और जीवन की चनौतियों में मार्गदर्शित रह सकूँ। मैं यूसफ से बहुती प्रभावित हुई हूँ। ये आदर योग्य था लेकिन उसने इस पष्ट कर दिया था कि ये परमेश्वर ने किया है ना कि यूसफ ने जिसने स्वपन का अर्थ बताया था। उसके बच्वन की शेकी चली गई थी और सारी महिमा प्रभु को जाती हैं बलकि उसने रिहाई के लिए बाचित करने की कोशिश नहीं की इसमें कोई शक नहीं की फिरोन प्रभावित हुआ था। और परमेश्वर द्वारा उप्योग किये जाने के लिए तयार था। आज का वचन यूसफ ने फिरोन से कहा मैं तो कुछ नहीं जानता। परमेश्वर ही फिरोन के लिए शुब वचन देगा। उत्पती 41 का सोला।